नमस्ते दोस्तों, welcome back to IFSAH foundation. मुझे पता है आप क्या सोच रहे हैं, आप यही सोच रहे हैं ना आज यहाँ दो दो अमित क्या कर रहे हैं। तो चलो ये सीक्रेट मैं आपको बता दूं। मैं भी हूं अमित, बट मैं हूं मिस्टर राइट। वो भी है अमित, बट वो है मिस्टर रॉन्ग। कभी नहीं भूलिएगा, मैं हूं मिस्टर राइट और वो है मिस्टर रॉन्ग। इस वीडियो में हम आपको कोस्टल ब्रीदिंग के बारे में बताएंगे और वो छह कॉमन मिस्टेक्स बताएंगे जो एवरी व्यूअर्स करते हैं वीडियो देखने के बाद भी। आपको ये कॉमन मिस्टेक्स कभी नहीं करनी है। तो ड्यूरिंग द वीडियो मैं जो मिस्टर राइट है, मैं आपको right way of doing the technique समझाऊंगा और मैं हूं मिस्टर रॉन्ग, मैं वो कॉमन मिस्टेक्स आपको दिखाऊंगा जो एज अ व्यूअर आप ऑलवेज करते हैं। प्लीज आप ये कॉमन मिस्टेक बिल्कुल नहीं कीजिएगा। ओके, अब हम इस वीडियो में आपको कोस्टल ब्रीदिंग के बारे में बताएंगे और हम वो छह कॉमन मिस्टेक्स बताएंगे जो एवरी व्यूअर्स घर में बैठ के करते हैं। आपको इन मिस्टेक्स में से एक भी नहीं करनी है। मिस्टेक्स बताने से पहले ये जो मिस्टर रॉन्ग है इसे हम यहां से जाने के लिए बोलते हैं, बिकॉज जब तक वो यहां पे रहेगा आप लोगों से मिस्टेक्स करवाते रहेगा। ओके दोस्तों, अब मैं वो छह कॉमन मिस्टेक्स आपको बताऊंगा। पहली कॉमन मिस्टेक्स है रॉन्ग चेस्ट मूवमेंट, गलत मूवमेंट ऑफ चेस्ट, ये आपको बिल्कुल नहीं करनी। दूसरी कॉमन मिस्टेक्स है रॉन्ग ब्रीदिंग स्पीड, ब्रीदिंग कितने टाइम में लेना है कितने टाइम में छोड़ना है, ये भी आपको बिल्कुल नहीं करना। थर्ड कॉमन मिस्टेक्स है wrong body posture. Fourth common mistakes है wrong head position. Fifth common mistake है how to know you are breathing consciously. और सिक्स्थ कॉमन मिस्टेक्स है डिजीनेस या चक्कर आना। ये छ-, ये छह कॉमन मिस्टेक्स आपको हम इस वीडियो में बताएंगे, बट ये दो पार्ट्स में बताएंगे, नहीं तो ये बहुत लंबी वीडियो ये बन जाएगी। तो हमारी पार्ट टू भी जरूर देखिएगा, जहां पे हम तीन कॉमन मिस्टेक्स को अच्छे से एक्सप्लेन कराए। अब मैं शुरू करता हूं कोस्टल ब्रीदिंग। कोस्टल ब्रीदिंग हम जो शुरू करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है अभी बॉडी पोस्चर क्या होगी। हम बैठ के therapy लेंगे, खड़े होके therapy लेंगे या चल के हम therapy लेंगे। ये एक मिस्टेक है जो हर व्यूअर्स करते हैं, वो कंफ्यूज हो जाते हैं करना क्या है। लेकिन इससे बड़ी मिस्टेक एक होती है, वो होती है पोजिशनिंग ऑफ चेस्ट। चेस्ट आगे जाएगी, ऊपर जाएगी, नीचे जाएगी, चेस्ट जाएगी कहां जब एक्सपैंड होगी। तो इस मिस्टेक को हम फर्स्ट मिस्टेक बोलते हैं, उसे मैं एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले मैं कोस्टल ब्रीदिंग बताता हूं है क्या। कोस्टल ब्रीदिंग में आप एयर इनहेल जो करेंगे माउथ से करेंगे, माउथ से करेंगे और आप चेस्ट में इनहेल करेंगे। लंग्स होती है, एयर वहां जाती है। आपको इनहेल अच्छे से करना है जैसे आपकी चेस्ट एक्सपैंड होगी। अब देखिए मैं भी Costal Breathing करूंगा। आपने देखा मैंने Costal Breathing किया और आपने ये भी देखा मेरी चेस्ट कितनी एक्सपैंड हो रही थी। यहाँ पे व्यूअर्स एक वेरी कॉमन मिस्टेक करते हैं, वो चेस्ट को ऐसे एक्सपैंड करते हैं। ये मिस्टेक आपको नहीं करनी है। अभी हमारे जो मिस्टर रॉन्ग है उन्हें मैं बुला देता हूं और आप देखिएगा लोग कैसे मिस्टेक करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मिस्टर रॉन्ग अभी Costal Breathing शुरू करने वाले हैं और देखिए ये common mistake, first common mistake. तो आप देख रहे हो ये कॉमन मिस्टेक कैसे ये चेस्ट को ऊपर लेके जा रहे हैं। आपको ये मिस्टेक कभी नहीं करना। मैं आपको राइट वे भी दिखाता हूं कैसे करते हैं। तो सारे व्यूवर्स जो ये वीडियो देख रहे हैं उनकी बहुत सारी डाउट क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते हैं Costal Breathing में और आगे दूसरी सबसे कॉमन मिस्टेक के बारे में। ओके फ्रेंड्स, वेलकम बैक। अभी मैं आपको दूसरी कॉमन मिस्टेक के बारे में बताऊंगा। दूसरी कॉमन मिस्टेक है body position. Body posture, body position क्या होगी? जैसे मैं बोल रहा था, आपको चल के सांस लेनी है, बैठ के सांस लेनी है, खड़े होके लेनी है। तो इसका राइट आंसर है आप Costal Breathing बैठ के भी कर सकते हैं, खड़े होके भी कर सकते हैं, बट इनिशियल डेज में चल के आप नहीं कीजिएगा, अदरवाइज आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और अगर आप बैठ के कर रहे हैं तो नीचे नहीं बैठिएगा, एक चेयर में बैठिएगा जिससे आपकी लेग्स फ्लोर पे स्ट्रेट रहेगी। अगर आप खड़े होके भी कर रहे हैं तो स्टिल स्टैटिक खड़े होइएगा। आपको ये बॉडी पोस्चर की गलती कभी नहीं करनी। ये वेरी कॉमन मिस्टेक है जो सारे बच्चे करते हैं। मैं अभी आपको फिर से right way of Costal Breathing दिखाऊंगा विद अ प्रॉपर बॉडी पोस्चर। आप देख रहे हो मैं पूरा खड़ा हूं, मैं ऐसे हिल नहीं रहा, बिल्कुल हिल नहीं रहा, मैं खड़ा हूं और खड़े होके मैं सांस ले रहा हूं। आप देख रहे हो मेरी शोल्डर्स भी स्ट्रेट है, हेड भी स्ट्रेट है।
अब मैं आपको मिस्टर रॉन्ग को बुलाता हूं और देखिए वो कैसी कैसी कॉमन मिस्टेक कर रहा है। ये कॉमन मिस्टेक सब करते हैं, 99% व्यूअर्स करते हैं। आई होप इससे आपको बेनिफिट मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, अभी आप देख रहे हो कैसे वो मूव कर रहा है, कैसे उसकी बॉडी पोस्चर मूव कर रही है। वो स्टैटिक और स्टिल बिल्कुल नहीं है। अगर आप ऐसे करेंगे तो वो पूरी गलत होगी। आपको कोस्टल ब्रीदिंग राइट वे में करनी है, जैसे मैंने आपको दिखाया था। मैं फिर से आपको दिखाता हूं। अभी आपकी ये दूसरी कॉमन मिस्टेक है, आपको ये दोनों कॉमन मिस्टेक नहीं करनी। देखिए चेस्ट भी आगे एक्सपैंड होगी और बॉडी पोस्चर भी राइट है। ये थी दूसरी कॉमन मिस्टेक्स, ये आप बिल्कुल नहीं कीजिएगा। ओके दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारी थर्ड कॉमन मिस्टेक के बारे में। हम जब माउथ से ब्रीथ लेते हैं तब वो ऐसा नहीं होता कि वो चेस्ट में जा रहा है, बेली में जा रहा है। हमें कभी-कभी पता भी नहीं चलता वो जा कहां रहा है। क्या हम बेली में सांस ले रहे हैं, माउथ से चेस्ट में ले रहे हैं, कहां हम सांस ले रहे हैं? तो आप देखिएगा मेरी चेस्ट एक्सपैंड हो रही है और बेली में थोड़ी सी ब्रीथ जा रही है। इसे रियलाइज करने के लिए हम एक हाथ रखते हैं चेस्ट में और चेस्ट एक्सपैंड होती है। इससे आपको रियलाइज होगा कि एयर चेस्ट में जा रही है। बहुत कॉमन मिस्टेक होती है कि बच्चे बहुत ज्यादा एयर बेली में लेना शुरू कर देते हैं और चेस्ट में कम एयर लेते हैं। इससे और स्टटरिंग बढ़ जाती है, स्टैमरिंग बढ़ जाती है, Haklana बढ़ जाता है। आपको यह ध्यान देना है कि एयर चेस्ट में जाए और आप ये कॉन्शियस ब्रीदिंग को आप फील रियलाइज कर सकते हैं जब एक हाथ रखेंगे चेस्ट में। ऐसे आपको करनी है। जब मैंने हाथ चेस्ट पे रखा तो मेरी हाथ एक्सपैंड हो रही थी और मैंने रियलाइज करा एयर चेस्ट में जा रहा है। मेरी बेली थोड़ी सी बाहर आ गई है, जिसकी वजह से आपको थोड़ी सी मूवमेंट दिख रही होगी बेली में, बट वो एज मिनिमल होनी चाहिए। जिसकी फ्लैट टमी है वो ये समझ जाएंगे।
तो ये है तीन कॉमन मिस्टेक्स जो एवरी व्यूअर्स करते हैं। आपको ये तीन मिस्टेक्स बिल्कुल नहीं करनी। अगर आप ये तीन मिस्टेक्स को सॉल्व कर देंगे, आपकी कोस्टल ब्रीदिंग 50% सॉल्व हो गई है। और भी तीन कॉमन मिस्टेक्स हैं जो बच्चे ऑलवेज करते हैं, व्यूअर्स ऑलवेज करते हैं, वो हम पार्ट टू में एक्सप्लेन करेंगे। इसकी नेक्स्ट वाली वीडियो पार्ट टू है, वो आप जरूर देखिएगा। तो ये है छह common mistakes. Thank you friends, और आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, बिकॉज आपके लाइक करने पे ही, आपके सब्सक्राइब करने पे ही हम ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते हैं। मुझे बहुत सारे मेंबर्स फोन करते हैं और वो कोस्टल ब्रीदिंग करके बोलते हैं मुझे, सर मैं अच्छा कर रहा हूँ कोस्टल ब्रीदिंग, मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ कोस्टल ब्रीदिंग। बट हम उन्हें ये एक्सप्लेन करते हैं कि आपको कोस्टल ब्रीदिंग में ऐसे करनी है, ये गलतियां होती है, तो आप ये गलतियां बिल्कुल नहीं कीजिएगा। Okay friends, have a nice day, bye bye.